जैम आता दी दोस्तों, कई लोग तो उपर से खुश दिखाई देते हैं, लेकिन अंदर से दुखी होते हैं, उनके चेहरे पर भले ही मुस्कान दिखाई पड़ती है, परंतु उनके मन में उथल फुधल मची रहती है, उनके दुख उनके मन में कुछ इस प्रकार से घर कर ज जिसके बाद आप दुखी मन की समस्य से चुटकारा पा लेंगे, चलिए जानते हैं, पहले वो कहानी, एक व्यपारी ने शहर में नया घर खरीदा, उसके घर के बाहर पारकिंग और खुद का एक चोटा सा बगीचा भी था, वह व्यपारी बहुती खुश था, एक दिन जैसे कार की हेडलाइट भी तूट गई, और इसी तरह वो पत्थर गाड़ी को हर दिन नय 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 नुकसान पहुचाने लगा, यह देखकर व्यपारी के मन में विचार आया, जरूर यह कोई चटान होगी, जो जमीन के अंदर दबी हुई है, उसने सोचा चटान काफी प्रशिश करने लगा, तो एक पर फिर व्यपारी का गुष्सा आप इसे बाहर चला जाता है, और व्यपारी कर लेता है, कि आज चाहे जो हो जाए, व्यपारी को जमीन से बाहर निकाल कर रहेगा, उसने अपनी मदद के लिए अपने कुश मित्रों को बुला लिया, सबी को पत्थर के उस उब्रे हिस्से के पास ले गया और वह बूला यह देखो यह वही चटान है जिसकी वज़ा से मुझे प्रतिदिन नुकसान होता है आज चाहे जो हो जाए पर हम सब मिलकर इस चटान को उखाड कर रहेंगे इतना कहते ही व्यपारी ने उस पत्थर पर वार करना शुरू कर दिया अशरे की बात यह थी कि व्यपारी ने मात्र दो से तीन बार ही उस पत्थर पर वार किया था और इतने में ही वह पूरा पत्थर जमीन से बहार निकल आया यह देखकर सभी हैरान रह गए व्यपारी भी काफी चौक गया व्यपारी के मित्रों में से एक मित मात्र मुस्कुराकर बोला तुम तो कहते थे कि बगीची के बीचों बीच एक बड़ी से चटान दबी है लेकिन ये तो एक छोटा सा पत्थर निकला जो मात्र दो तीन प्रहार से ही बाहर आ गया यह देखकर व्यपारी को बहुती पश्टावा हुआ काश उसने पहले ही इस को निकालने का प्रयास कर लिया होता और आज तक उसे इतना नुकसान ना हुआ होता साधी वह अपने मित्रों के सामने हास्से का पात्र बनने से भी बश जाता इसे विश्य से संबंदित गीता में कुछ सलोग पाए जाते हैं शिरी कृष्ण कहते हैं जिसने मन को जीत लिय उसके लिए मन सर्वशेष्ट मित्र है किन्तु जो ऐसा नहीं कर पाया उसके लिए मन से बड़ा शत्रु कोई नहीं और वहीं दूसरी बाद शिरी कृष्ण कहते हैं मन अपनी चंचलता और अस्थिरता के कारण यहां वहां विचलन करता है लेकिन मनुष्य को उसे वहां से खीच कर लेना चाहिए और अपने वश में रखना चाहिए दोस्तो कोई भी दुख दर्द या परेशानी सबसे पहले हमारे मन पर ही वार करते हैं क्योंकि वहें जानते हैं अगर मन पर घाव कर लिया तो समझो संपूर्ण मनुष्य पर विजय पाली परंतु वास्तम में को पारा दुख बहुत बड़ा है और इसी विचार की वज़ा से हम कभी भी उस दुख से बाहर नहीं निकल पाते जबकि असल में वो परेशानी चोटे से पत्थर के समान होती है इसलिए जब भी आपके मन में कोई दुख आए तो उसके बारे में मन ही मन विचार करने की बज जाए उस दुख से लड़ना सीखें और जैसे ही आप उस दुख से डरने की बजाए उससे लड़ने की ठान लेंगे कट्टान की तरह दिखाई देने वाला वह दुख पत्थर के समान प्रतीत होगा इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस से आप लाइक कीजिए आपने दोस्तों रिस्तदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए साथी साथ बैल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नौटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुं सके धन्यवाद दोस्तों